Hello guys, welcome to Target Sarkari Naukri. मैं हूं इरशाद अली। UPTET 2019 और पीसीएस 2019 के लिए मॉक टेस्ट और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर की शुरुआत हम कर रहे हैं इस वीडियो से। तो UPTET के लिए प्राइमरी जूनियर दोनों लेवल के लिए मिलेंगे और पीसीएस दोनों के लिए। तो यहाँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स के साथ साथ एडिशनल क्वेश्चंस भी मैं आपको करवाऊंगा जो इनसे ही रिलेटेड होंगे आपके। पहला सवाल लेते हैं आज का। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑन कर लो ताकि हमारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहें। फर्स्ट क्वेश्चन इज, दीन इलाही की स्थापना किसने की थी? दीन इलाही आप जानते हैं एक रिलीजन था, एक धर्म था, जिसको चलाया था किसने, स्थापित किया था अकबर ने मुगल काल में। तो दीन इलाही की स्थापना अकबर के द्वारा की गई थी और इस धर्म को अगर आप बात करें ज़्यादातर मुस्लिम्स ने ही इसको फॉलो किया था उस समय अकबर के टाइम पे। लेकिन एक ऐसा व्यक्ति भी था जो हिंदू था, केवल एकमात्र हिंदू जिसने दीन इलाही धर्म को अपनाया। वो क्वेश्चन बन सकता है आपका। तो Birbal was the only Hindu to adopt Deen Ilahi. तो ये क्वेश्चन बन सकता है, एडिशनल क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित में से किसको भारतीय नेपोलियन कहा जाता है या भारत का नेपोलियन कहा जाता है? तो इसके लिए आप आंसर करेंगे समुद्रगुप्त। ये क्वेश्चन बहुत आता है आपके एग्जाम में। समुद्रगुप्त का जो साम्राज्य था वो लगभग पूरे पूरे भारत में फैल चुका था, इसलिए उसको क्या कहा जाता है? भारत का नेपोलियन। त्रिपिटक ग्रंथ किस धर्म से संबंधित है? इतिहास के कोर्स में मैंने पढ़ाया था त्रिपिटक को, ठीक है। तो त्रिपिटक एक्चुअली हम कहते हैं तीन बुकों को एक साथ, किसको? विनय पिटक, अभिधम्म पिटक और सूत्र पिटक। सूत्र पिटक, विनय पिटक, अभिधम्म पिटक, ये तीन किताबों का कंबाइंडली इनको बोलते हैं हम त्रिपिटक। और ये होते हैं बौद्ध धर्म के ग्रंथ, बौद्ध धर्म के टेक्स्ट हैं ये। तो क्वेश्चन नंबर 93 का हो जाएगा बौद्ध धर्म या सेकेंड ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट में देखें तो बुद्ध के द्वारा दिए गए उपदेशों को संकलित इसमें किया गया है, कंपाइलेशन है, और साथ ही बुद्ध धर्म को कैसे आगे ले आए, ले जाया जाएगा उसके नियम वगैरह सब इन किताबों में मेंशन किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाले प्रथम गुप्त शासक कौन थे? 94 गुप्त वंश के राजा चंद्रगुप्त को जो है प्रथम महाराज धीराज की उपाधि मिली थी 320 ईस्वी में, ठीक है। तो चंद्रगुप्त प्रथम। हुमायूं नामा किसने लिखी थी? हुमायूं नामा को लिखने वाले कौन थे? एक्चुअली ये थे हुमायूं नामा उनकी बहन। देखिए हुमायूं जो है मुगल काल का एक शासक आप जानते हैं, बादशाह है, और इसका जीवन चरित्र जो इसका एक तरीके से पूरे इसकी इसने ज़िंदगी भर में अपने क्या क्या अचीवमेंट थे इसके, वो सारी की सारी इसके बारे में जो लिखा है वो इसकी बहन है गुलबदन बेगम, इन्होंने ही लिखा है हुमायूं नामा के अंदर। तो हुमायूं नामा की लेखक या हुमायूं नामा को किसने लिखा? Gulbadan Begum. Next one, next one देखिए, भारत में, भारत में परमाणु शक्ति का केंद्र कौन सा है? कौन सी जगह पर इनमें से परमाणु का शक्ति केंद्र है? तो इसमें जो आपको दिख रहा है कलपक्कम, कलपक्कम जो है भारत के परमाणु ऊर्जा विभाग का एक रिसर्च सेंटर है। इसको यहाँ डी, सॉरी डी का सॉरी फोर करेंगे, फोर करेंगे तो 1971 में इसको स्थापित किया गया था। इसका एक्चुअल नेम क्या है? इसका नाम है इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र कलपक्कम 1971 में। नेक्स्ट वन, पृथ्वी और सूर्य के मध्य अधिकतम दूरी की स्थिति को किस नाम से जाना जाता है?
एंड इसका आंसर हो जाएगा, देखिए जब पृथ्वी और सूर्य के बीच में मैक्सिमम डिस्टेंस होती है तो लगभग पंद्रह करोड़, ठीक है, पंद्रह से प्लस ही होगी, पंद्रह करोड़ के आसपास जब इतनी डिस्टेंस होती है तो ये स्थिति कहलाती है अपसोर, ठीक है, अपसोर। उपसोर कब होती है? जब पृथ्वी और सूर्य के बीच की दूरी बहुत कम होती है, मतलब उससे कम नहीं हो सकती, मिनिमम डिस्टेंस जो होती है वो उपसौर कहलाएगी, लेकिन जो मैक्सिमम डिस्टेंस है वो अपसौर। तो दूसरा क्वेश्चन इसमें एडिशनल डाल सकते हैं आप ऐसे। तो ये हर चार जुलाई को अपसौर की स्थिति चार जुलाई को आती है हर साल, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। नेक्स्ट वन इज, निम्नलिखित तिथियों में से किस पर ग्रीष्म आयन आयनांत होता है, ठीक है, ठीक है। इसमें 98, क्वेश्चन नंबर 98 है, सूर्य की किरणें जब जो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर है, कर्क रेखा पर जो है जब परपेंडिकुलर होती हैं, लंबवत पड़ती हैं, तो जो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है उसमें दिन बड़े और रातें जो है छोटी होने लगती है। तो हर साल 21 जून को सबसे लंबा दिन होता है, इसे ही हम कहते हैं ग्रीष्म आयनांत, ठीक है, ग्रीष्म आयनांत तो यही होता है। तो डेट आप याद रखेंगे 98 का 4। नेक्स्ट वन, निम्नलिखित पर्वत प्रकारों में कौन सा भ्रंशन द्वारा उत्पन्न होता है? 99। तो भ्रंशन मतलब होता है दरारें, तो दरा दरारों के द्वारा खिंचाव या दरारें आ जाती हैं, इस कारण से कुछ हिस्सा ऊपर उठ जाता है और कुछ धंस जाता है, ठीक है। तो धंसा भाग जो है रिफ्ट घाटी या रिफ्ट वैलीज, और उठा हुआ भाग जो है अवरोधी पर्वत कहलाते हैं, तो इसे ब्लॉक माउंटेन भी कहा जाता है। 99 का हो जाएगा अवरोधी, ठीक है। नेक्स्ट वन इज, किस देश में मयान, किस देश में मयान ज्वालामुखी पर्वत अवस्थित है या स्थित है? तो मयान ज्वालामुखी का नाम आ, इसको कहेंगे माउंट मयान वॉल्केनो है ये, और ये फिलीपींस का सबसे एक्टिव वॉल्केनो है, फिलीपींस का, फिलीपाइंस का है ये रहा। नेक्स्ट देखिए, निम्नलिखित युगों में से कौन सा सुमेलित नहीं है? एक सौ इक्कीस। तो क्वेश्चन नंबर जो थर्ड है, नुनाटक, ये भूमिगत जल, ये इससे कनेक्ट, ये क्या है, ये सुमेलित नहीं है। नेक्स्ट चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, बिजली चमक और मेघ गर्जन की विशेषताएं क्या हैं? ये हमने जब हम ईवीएस का कोर्स कर रहे थे तो तब हमने उसमें एटमॉस्फेयर में पढ़ा था इसको, वायुमंडल में, ठीक है, वायुमंडल में पढ़ा था कि जितने भी इवेंट्स होते हैं, बिजली का चमकना, बादल गरजना, है ना, तो वो सब कौन सी लेयर में होता है एटमॉस्फेयर की? तो ये होते हैं ट्रोपोस्फियर में, ठीक है। ट्रोपोस्फियर को कहते हैं हम लोग क्षोभ मंडल, क्षोभ मंडल। नेक्स्ट वन इज, निम्नलिखित में से कौन सी शीत महासागरीय धाराएँ हैं? कौन सी शीत महासागरीय धारा है? क्वेश्चन नंबर हंड्रेड थ्री का आंसर जाएगा, क्वेश्चन इसका है बेंगुएला धारा है, इसका थर्ड आंसर इसका हो जाएगा बेंगुएला धारा। <clears throat> सॉरी।
नेक्स्ट देखिए, सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया था? राइट टू इंफॉर्मेशन एक्ट कब आया था? ये आप जानते हैं ईयर 2005 में था, लेकिन 2005 के भी दो आंसर्स आपके सामने हैं। तो जून 2005 में इसको संसद ने कानून बनाकर पारित कर दिया था इस अधिनियम को, ठीक है। तो इस अधिनियम के अकॉर्डिंग, एक्चुअली इस एक्ट के अकॉर्डिंग क्या था, जो भारत के नागरिक हैं सरकार से जो सार्वजनिक सूचनाएँ होती हैं वो मांग सकते हैं और सरकार की जिम्मेदारी है उन सूचनाओं को देना, रिस्पॉन्सिबिलिटी है। नेक्स्ट, भारत में दलविहीन लोकतंत्र का प्रस्ताव सर्वप्रथम किसने दिया था? तो दलविहीन, दलविहीन लोकतंत्र का पहले मतलब जान लेते हैं। दलविहीन लोकतंत्र का मतलब ये होता है कि ऐसी व्यवस्था जिसमें राजनीतिक दल, पॉलिटिकल पार्टी शामिल नहीं होते, बल्कि उम्मीदवार जो होंगे कैंडिडेट्स, वो इंडिपेंडेंटली रूप से अपने चुनाव लड़ते हैं, वो किसी पार्टी को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं, ठीक है। तो इस व्यवस्था का प्रस्ताव देने वाले कौन थे? जयप्रकाश नारायण। फर्स्ट वन, संविधान के मूल कर्तव्यों को किस समिति की अनुशंसा पर शामिल नहीं किया गया था? मूल कर्तव्य, फंडामेंटल, फंडामेंटल ड्यूटीज की बात चल रही है, अनुशंसा पर शामिल किया गया था, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 106 है, स्वर्ण सिंह समिति की अनुशंसा पर फंडामेंटल ड्यूटीज, स्वर्ण सिंह समिति को याद रखेंगे, थर्ड स्वर्ण सिंह समिति पर शामिल किया गया था 1976 में, और अमेंडमेंट एक्ट था फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट 1976, यानी बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1976 के अकॉर्डिंग 10 फंडामेंटल ड्यूटीज ऐड उस समय थी संविधान में, ठीक है, लेकिन एक बाद में ऐड की गई थी ग्यारहवीं। अगला सवाल, वित्त आयोग का गठन का प्रावधान भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता ही है ये। तो आर्टिकल्स की आप बात करें, 395 आर्टिकल्स हैं संविधान में, और इसमें आर्टिकल 280 बात करता है किसके बारे में? फाइनेंशियल, किसके बारे में करता है ये? वित्त आयोग के, ठीक है। वित्त आयोग के गठन के बारे में इसी में प्रावधान किए गए हैं। और हर इसका ये वित्त आयोग का जो कार्यकाल होता है 5 वर्षों का होता है, राष्ट्रपति के द्वारा इसको किया जाता है। नेक्स्ट देखिए, संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई निम्नलिखित में से कितने न्यायाधीश होते हैं? संवैधानिक प्रश्नों की सुनवाई निम्नलिखित में से कितने न्यायाधीश करते हैं? तो संवैधानिक प्रश्नों की जो सुनवाई होती है 5 मुख्य न्यायाधीशों की पीठ करती है, और इसकी जो अध्यक्षता करते हैं वो चीफ जस्टिस करते हैं। क्वेश्चन आंसर हो गया first. And next one is, लोक अदालतों द्वारा पहला, पहली बार मुकदमों की सुनवाई कब की थी? फर्स्ट टाइम लोक अदालतों ने सुनवाई करनी कब शुरू की थी? अच्छा है, तो लोक अदालत द्वारा पहली सुनवाई हुई थी 6 अक्टूबर उन्नीस सौ पिचासी को, फर्स्ट वन 6 अक्टूबर उन्नीस सौ पिचासी को। अगला सवाल देखें, संविधान सभा किसके अंतर्गत स्थापित की गई थी? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हम पढ़ा चुके हैं पहले ही, आता है ये क्वेश्चन। तो कैबिनेट मिशन के अंतर्गत संविधान सभा की जो है स्थापना की गई थी, कैबिनेट मिशन।
नेक्स्ट वन, दक्षेस के किस देश में संविधान निर्मात्री सभा का हाल ही में चुनाव हुआ? दक्षेस के किस देश में संविधान निर्मात्री सभा का हाल ही में चुनाव हुआ था? तो 111। तो आप जानते हैं नेपाल में पहले, नेपाल की राजधानी काठ काठमांडू में हुआ था दक्षेस के, दक्षेस की संविधान निर्मात्री सभा का जो अट्ठारहवां शिखर सम्मेलन हुआ था, ठीक है। तो इसको लगाएँगे नेपाल। नेपाल में अब लोकतंत्र है। पंडित शारंगदेव द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? पंडित शारंगदेव द्वारा रचित ग्रंथ कौन सा है? तो पंडित शारंगदेव द्वारा रचित ग्रंथ का नाम है संगीत रत्नाकर। याद रखेंगे संगीत रत्नाकर। तो इसमें एक्चुअली जो हिंदुस्तानी संगीत है और जो कर्नाटका संगीत संगीत है, दोनों के बारे में इसको लिखा गया है। इसका दूसरा नाम आप याद रख सकते हैं सप्त अध्यायी। सप्त अध्यायी है इसका दूसरा नाम। नेक्स्ट वन, भारत में सांगीतिक विकास के क्रम में किस काल को स्वर्ण युग कहा जाता है? सांगीतिक विकास के लिए। तो 113 क्वेश्चन नंबर 113 है। तो भारत में संगीत का विकास, ये म्यूजिकल डेवलपमेंट की बात चल रही है। इस क्रम में जो है, जो मध्यकाल है, ठीक है, मेडिवल पीरियड है, उसको कहा जाता है। मध्यकाल को संगीत का जो बेस्ट पीरियड माना जाता है। नेक्स्ट, संगीत का जो मूल वो है, एक तरीके से ओरिजिन है, वो हमारे वेदों से आता है। नेक्स्ट वन देखिए, क्रमिक पुस्तक मालिका, क्रमिक पुस्तक मालिका किसने लिखी है? क्रमिक पुस्तक मालिका के लेखक कौन है? तो इसका होगा, देखिए, भातखंडे, जो ऑप्शन एक है भारत खंडे, सॉरी भारत खंडे ने लिखी है इसको, और ये मराठी भाषा में लिखी गई है ये किताब। नेक्स्ट चलें, इनमें एक संधि प्रकाश राग कौन सा है? तो इसमें थर्ड वन देखिए बिहाग, बिहाग जो है, बिहाग, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड वन, 115 का थर्ड। नेक्स्ट वन देखिए, इनमें से एक संगीत में माना जाता है। अभी हम जिस तरह से बात कर रहे थे कि जो भारतीय म्यूज़िक, भारतीय संगीत का जो उद्गम है वो कौन से वेद से है, ऐसे भी पूछा जाता है ये भारतीय संगीत का उद्गम या ओरिजिन ऑफ इंडियन म्यूज़िक किस वेद से माना जाता है। तो सामवेद जो है ये किताब किसकी है? म्यूज़िक की किताब है। इसमें जो श्लोक हैं या जो ईश्वर को, ईश्वर की प्रशंसा में जो भी श्लोक हैं उनको जो है एक म्यूज़िकल टोन पर सेट किया गया था, ठीक है। तो इसलिए म्यूज़िकल बुक ही कहलाती है। सामवेद को संगीत में वेद भी माना जाता है। तो इस वेद में ऋग्वेद की ऋचाओं को जो है, जो ऋग्वेद में मंत्र लिखे हैं उन्हीं को म्यूज़िकल टोन पर सेट किया गया है। नेक्स्ट चलें, तो इस वेद को संगीत शास्त्र का मूल भी माना जाता है। तो इसमें जो अग्निदेव हैं, इंद्रदेव हैं, इनके बारे में लिखा गया, इनकी प्रशंसा। अल्फांसो क्या है? अल्फांसो एक प्रचलित किस्म है किस चीज़ की? इसमें ज़्यादातर आपको जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं उसमें सिर्फ फल के बारे में बताया गया है। तो आप जानते हैं अल्फांसो, अल्फांसो अल्मीडा, अल्फांसो अल्मीडा आप जानते हैं ये व्यक्ति था एक, और ये क्या था, पुर्तगाली था, और ये जो है इसी ने ही इंट्रोड्यूस किया था आम की खेती। तो एक आम का नाम है, इसी के नाम पर है ये आम का है, ठीक है, इसी ने भारत में इसको इंट्रोड्यूस किया था। तो अल्फांसो आम की एक प्रचलित किस्म है। नेक्स्ट वन, महाराष्ट्र में होता है ज़्यादा ये। पहाड़ी क्षेत्रों में बाग लगाने की कौन सी विधि अपनाई जाती है? पहाड़ी क्षेत्रों में बाग लगाने की कौन सी विधि अपनाई जाती है? 118। तो पहाड़ी क्षेत्रों में बाग लगाने के लिए कंटूर विधि का उपयोग करते हैं, कंटूर, ठीक है, पहाड़ों के ऊपर ये इस तरह से ऐसे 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 कंटूर, इसको बोलते हैं कंटूर विधि। नेक्स्ट देखिए, और इस कं-, इस विधि को जो है दूसरे नाम से भी कहते हैं, कंटूर फरोज भी कहते हैं और माइक्रो वाटर शेड भी कहते हैं, माइक्रो वाटर शेड और कंटूर फरोज, ठीक है। तो नेक्स्ट चलेंगे, जेली बनाने के लिए इसमें कौन सा आवश्यक है? फलों में पैक्टिन की मात्रा निर्धारित करती है, पैक्टिन, ठीक है, जेली बनाने के लिए पैक्टिन की, वो कितना फल पका है नहीं पका है, ठीक है। तो जब फल जो है पकने जैसी कंडीशन में होता है तो उसको जेली बनाया जा सकता है, ठीक है। तो जेली बनाने के लिए फल में पैक्टिन की मात्रा के अकॉर्डिंग ही उसमें चीनी ऐड की जाती है, और जेली बनाने के लिए याद रखिएगा पैक्टिन की आवश्यकता होती है। आम की कौन सी किस्म बहुभ्रूणीय है? तो देखिए चंद्रकरण जो है, चंद्रकरण, नेक्स्ट देखिए इसका, तो चंद्रकरण आम की बहुभ्रूणीय किस्म होती है ये। गार्डन रेक का उपयोग किया जाता है, गार्डन रेक का उपयोग किया जाता है इसमें। तो गार्डन या बगीचे में जो है गर्मी के मौसम में जो घास वगैरह उग जाती है, उग जाती है अपने आप ही, उसको हटाने के लिए, उसको एक जगह करने के लिए रैक का इस्तेमाल किया जाता है। इसी को, इसी, इसी रैक को जो है गार्डन रैक भी कहते हैं। तो ये क्या है, काट छाट हेतु है खरपतवार एकत्रित करने हेतु। तो अभी खरपतवार मतलब होता है घास, ठीक है, खरपतवार। नेक्स्ट, अचल संधि पाई जाती है, अचल संधि पाई जाती है। तो शरीर की जो दो अस्थियाँ हैं जिस स्थान पर मिलती हैं उसे संधि या हम कहते हैं एक जॉइंट या फिर जोड़ कहते हैं। जैसे कंधे होते हैं हमारे, ठीक है, कोहनियाँ होती हैं, कूल्हे होते हैं, तो तीन प्रकार की होती हैं ये, अचल संधि, अर्धचल संधि, चल संधि। तो कपाल में जो है अचल संधि पाई जाती है, कपाल में आपके। जल का रासायनिक सूत्र आपको बताना है। तो जल का रासायनिक सूत्र बहुत सिंपल क्वेश्चन है, ठीक है, बट केयरफुली सेलेक्ट करना है। दूसरा H two O, H two O option एक जैसे ही बनाए हुए हैं, ठीक है। तो जल का अणु दो हाइड्रोजन परमाणु से और एक ऑक्सीजन परमाणु से मिलता है। नेक्स्ट वन, रक्त की शुद्धि किस अंग में होती है? प्यूरिफिकेशन ऑफ ब्लड किस अंग के द्वारा किया जाता है, बॉडी के किस ऑर्गन के द्वारा? तो ये होती है किडनी में, वृक्क में। आ, रक्त की शुद्धि किस अंग में होती है? तो ये होती है किडनी। नेक्स्ट, ग्रंथियों द्वारा कौन सा पाचक रस स्रावित होता है? ग्रंथियों द्वारा, ग्लैंड्स के द्वारा कौन सा पाचक रस जो है निकलता है? डाइजेस्टिव जूस बता रहा है कौन सा निकलता है। तो शरीर में जो आहार नाल होती है हमारी, उससे जुड़े पा, पा, जो उससे जुड़े हुए पाचन ग्रंथियों में जैसे लार ग्रंथि है, यकृत और अग्नाशय भी रहते हैं, ठीक है। तो आहार जब हम खाने को चबाते हैं उस समय इन्हीं ग्रंथियों के द्वारा जो है वाहिनी द्वारा जो लाल रस है मुंह में आता है, और इस लाल रस के साथ में जो लार ग्रंथि द्वारा टाइलिन, टाइलिन को आप जानते हैं, ये निकलता है। नेक्स्ट, ये है किस प्रकार के वस्त्रों में अरारोट का कलफ लगाया जाता है? अरारोट का, अरारोट एक्चुअली ये एक हर्बल पाउडर होता है, ठीक है, सफ़ेद रंग का होता है ये। और 126 का आंसर आप देखेंगे तो ये आ, इसमें हो जाएगा सूती कपड़ों के लिए, ठीक है। किस प्रकार का, किस प्रकार का मृदा जल पौधों द्वारा ग्रहण किया जाता है? पौधों, पौधे जो भोजन बनाने के लिए मृदा से जो है कोशिकाओं द्वारा जल और पोषक तत्व न्यूट्रिएंट्स मैंने पढ़ाया था फोटोसिंथेसिस में आपको, ठीक है। तो ये होगा केशिका जल, ठीक है, केशिका जल। नेक्स्ट वन, कैपिलरी की तरह यानी जल जो है भूमि के अंदर से ऊपर की तरफ बढ़ता है। सर्वाधिक वसा या प्रोटीन वाली, सॉरी, सर्वाधिक वसा यानी फैट उत्पादन करने वाली भैंस की एक नस्ल का नाम आपको बताना है। तो भदावरी नस्ल की जो भैंस होती हैं, भदावरी नस्ल की भैंसों में दूध में जो है, जो दूध में बात चल रही है उनकी, ठीक है, दूध में फैट की मात्रा सबसे ज़्यादा पाई जाती है। और इन भैंसों की भदावरी आंसर करेंगे इसका, इन भैंसों की कैपेसिटी होती है एक दिन भर में जो है ये 20 से 25 लीटर तक दूध देती हैं और उत्तर प्रदेश में पाई जाती है ये किस्म। गुल्ली डंडा फेलोरिसिस माइनस किस फसल का प्रमुख खरपतवार है? गुल्ली डंडा नाम अच्छा है सुनने में। तो गेहूं की फसलों में जो संकरी पत्ती वाली जो फ्लेरिस माइनस जो घास फूस होती हैं, खरपतवार होती हैं, ये पाए जाते हैं। तो पैदावार को काफ़ी नुकसान पहुंचाती है। तो इस खरपतवार को भारत के अलग अलग राज्यों में अलग अलग नामों से जानते हैं, जैसे गेहूं का मामा है, गेहूं सा है, गुल्ली डंडा है, चिरैया, इसी का नाम है ये, ठीक है। तो एक सौ उनतीस का आंसर हो जाएगा, सॉरी नॉट मक्का नहीं है, गेहूँ हो जाएगा, नीचे वाले पे करेंगे फोर है इसका आंसर, ठीक है। गेहूँ की खरपतवार है, गेहूँ के अंदर जो घास हो जाती है। चिरैया वायरा है ना, सुना होगा आपने, अलग अलग स्थान पे अलग अलग आपके गांव शहरों में अलग अलग नाम से इसको खुद बुलाते हैं। देखिए भंडारण के समय बीज में नमी प्रतिशत कितना होना चाहिए? जब उसको स्टोर करेंगे बीज को तो उसमें नमी कितने परसेंट होना चाहिए? तो आठ से दस परसेंट के बीच में जो नमी है वो सहनीय होती है इसमें।
इससे अगर ज़्यादा मॉइस्चर रहेगी बीज के अंदर तो उसमें जो है कीट जो होते हैं, इंसेक्ट है ना, कीटाणु या कीट लगने के इसमें चांसेस ज़्यादा होते हैं, तो बीज ख़राब हो सकता है उससे। नेक्स्ट देखिए, तो खपरा होता है इसमें, जब नमी इससे ज़्यादा होती है ना बीज में, किसी फसल के बीज में भी, गेहूं या कि कुछ भी हो सकता है, है ना, तो उसमें खपरा बीटल नाम का कीट लग जाता है। तो इससे ज़्यादा अगर नमी रहती है मॉइस्चर, तो मॉइस्चर से बचाना होता है। निम्नलिखित में से कौन भूक्षरण का कारक नहीं है? भूक्षरण का, तो थर्ड वन देखिए, ढाल के विपरीत जुताई जो होती है वो नहीं है। नेक्स्ट वन देखें, इंद्रधनुष में नीले रंग के बाद में कौन सा रंग आता है? इंद्रधनुष में नीले रंग के बाद में इंद्रधनुष में बनते हैं सेवन रंग, विबग्योर के नाम से आपको याद ही होगा, V I B G Y O R, ये सेवन कलर हैं। पूछा है नीला रंग, नीला है ब्लू, ठीक है, ये रहा ब्लू, ब्लू के बाद में आएगा वी, ये जी है तो ग्रीन आएगा, ठीक है, हरा रंग, थर्ड वन। तो 132 का आंसर हो जाएगा विबग्योर, विबग्योर से तो वी।